गंगा दशहरा। गंगा दशहरा का पर्व ज्येष्ठ शुक्ल दशमी तिथि को मनाया जाता है। गंगा दशहरे की शुरुआत प्रतिपदा से होती है और समाप्ति दशमी के दिन। इसी दिन गंगा का अवतरण धरती पर हुआ था। इस दिन गंगा स्नान, गंगा जल का प्रयोग और दान करना विशेष लाभकारी होता है। इस दिन गंगा की आराधना करने से पापों से मुक्ति मिलती है। व्यक्ति को मुक्ति मोक्ष का लाभ मिलता है। ज्येष्ठ माह की शुक्ल पक्ष के दसवें दिन गंगा दशहरा मनाया जाता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार ज्येष्ठ माह मई व जून के बीच आता है। गंगा दशहरा हिंदुओं का एक प्रमुख त्योहार है। ज्येष्ठ शुक्ल दशमी को गंगा दशहरा कहते हैं। इसमें स्नान, दान, रूपात्मक व्रत होता है। स्कंद पुराण में लिखा हुआ है कि ज्येष्ठ शुक्ल दशमी संवत्सर मुखी मानी गई है। इसमें स्नान और दान तो विशेष करके करें। किसी भी नदी पर जाकर अर्घ्य, पूजादिक एवं तिलोदक तीर्थ प्राप्ति निमित्तक तर्पण अवश्य करें। ऐसा करने वाला महापातकों के बराबर के दस पापों से छूट जाता है। कहानी। राम जी की नगरी अयोध्या में एक राजा हुआ करते थे, सगर। इनकी दो रानियां थीं, जिसमें से एक रानी को साठ हजार पुत्र थे व दूसरी को सिर्फ एक पुत्र था। राजा ने अपने राज्य का विस्तार करने के लिए अश्वमेध यज्ञ का आयोजन किया। उन्होंने समूचे भारत में भ्रमण के लिए और सभी राजाओं को बताने के लिए अपने अश्व को छोड़ा। महाराज इंद्र सगर राजा का ये यज्ञ सफल नहीं होने देना चाहते थे, इसलिए उन्होंने अश्व को अगवा कर लिया। सगर राजा के सभी बेटे इस घोड़े की खोज में लग गए। समस्त पृथ्वी में खोज करने के बाद भी अश्व का कुछ कुछ पता न चला, जिसके बाद राजा ने पाताल लोक में खोज करने का हुक्म दिया। पाताल में खुदाई हुई। उसी समय वहां महामुनि कपिल की समाधि लगी हुई थी। वे घोर तपस्या में लीन थे। उन्हीं के समाधि के पास घोड़ा भी था, जिसे देख राजा के बेटों को गलतफहमी हो गई और वे चिल्लाने लगे, जिससे कपिल महाराज की तपस्या भंग हो गई और उनकी घोर तपस्या की तपन से राजा के साठ हजार पुत्र वहीं राख का ढेर हो गए। दूसरे पुत्र ने अपने पिता को जाकर पूरी बात बताई। वहीं महाराज गरुड़ भी आए, जिन्होंने राजा सगर को अपने साठ हजार पुत्र प्राप्ति के लिए सिर्फ एक ही रास्ता बताया। उन्होंने बोला, तुम्हें तपस्या करके गंगा को धरती पर लाना होगा। जैसे ही गंगा धरती में आएंगी, तुम्हारे पुत्रों की भस्मी पर पड़कर वे सब मुक्त हो जाएंगे। सगर और उनके पुत्र ने तपस्या की, लेकिन सफल नहीं हो पाए। इसके पश्चात सगर राजा का पौत्र भगीरथ का जन्म हुआ।
अपने पूर्वज के इस अधूरे काम को उसने अपना कर्तव्य समझा और ब्रह्मा जी की कठिन तपस्या की। ब्रह्मा जी खुश होकर प्रकट हुए और वरदान मांगने को बोला। भगीरथ ने गंगा को धरती में भेजने की मांग की, लेकिन यहाँ ब्रह्मा जी ने बताया कि धरती में इतना बल नहीं है कि वे गंगा के भार को सहन कर सकें। अतः तुम्हें शिव में, शिव से इसमें मदद लेनी चाहिए। वे ही हैं जो गंगा को धरती पर अपने द्वारा भेज सकते हैं। उस समय गंगा ब्रह्म के कमंडल में थी, जिसे उन्होंने शिव की जटाओं में अवतरित किया। भगीरथ ने अब फिर शिव की कड़ी तपस्या की। वे सालों एक अंगूठे पर खड़े रहे। इस दौरान गंगा कई सालों तक शिव की जटाओं में ही रही। वे इसमें से निकलना चाहती थी और रसातल जाना चाहती थी, लेकिन इतनी जटिल जटाओं में वे खो ही गईं। उन्हें बाहर निकलने का रास्ता ही समझ नहीं आता था। भागीरथ की तपस्या से खुश होकर शिव ने उन्हें दर्शन दिए और वरदान पूरा करने का आश्वासन दिया। इसी के बाद गंगा जी की सात धाराएं हिमालय के बिंदुसार से होते हुए पृथ्वी पर आईं। पृथ्वी में आते ही गंगा का विशाल रूप देख मानव जाति परेशान हो गई। उन्हें लगा भूचाल आ गया। जिस रास्ते से गंगा निकल रही थी वहां कई ऋषि मुनियों के आश्रम भी थे, जिसमें से एक थे महाराज जहू। गंगा को आता देख वे समझे ये कोई राक्षस की क्रीड़ा है, तथा उन्होंने उसे अपने मुंह के अंदर ले लिया। भागीरथ समेत सभी देवताओं ने उनसे विनती की, तब वे माने। इसी के बाद से उनका नाम जाह्नवी पड़ा। इसके बाद भागीरथ ने अपने साठ हजार पूर्वज को मुक्ति दिलाई। यहां से गंगा को एक नया नाम भी दिया गया, भागीरथी। लोग स्नान दान करके गंगा आरती करवाते हैं। कहते हैं इस दिन गंगा में डुबकी लगाने से दस तरह के पाप मिट जाते हैं। स्नान के दौरान इस मंत्र का जाप अपने मन में करते रहें। ओम नमः शिवाय नारायण्यै दशहराय गंगाय नमः। फिर हाथों में फूल लेकर इस मंत्र को बोलें। ओम नमो भगवते ऐ ह्रीं श्रीं हिलि हिलि मिलि मिलि गंगे माम पावय पावय स्वाहा। गर्मी में पड़ने वाले इस त्योहार में आम, तरबूज, खरबूज, सत्तू का दान मुख्य रूप से किया जाता है। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री राम कृष्णार्पणमस्तु।